नमस्कार दोस्तों, shorts aryan gs में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि आप जब एग्ज़ाम देने जाओगे अपने सेंटर पे तो वहाँ पे किस तरह आपको प्रक्रिया लिया जाएगा, वो शुरू से हम डिटेल में आपको बताएंगे, एकदम क्लियर बताएंगे आपको शुरू से कि आपको गेट पे कैसे एंट्री होगा, गेट के बाद अंदर आने पे फिर आप फिर आपको क्या प्रक्रिया होगा, आपको कैसे बैठाया जाएगा ग्राउंड में, ये टोटल प्रक्रिया हम आपको बताएंगे, ए टू जेड प्रक्रिया बताएंगे। आप लोग वीडियो स्किप मत कीजिएगा और जो भाई मेरे चैनल पर नए हैं उनको तहे दिल से शुक्रिया, चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और आपको बारीकी ढंग से बताते हैं। आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा मेरे दोस्त, अगर स्किप कर दोगे तो आप लोग समझ नहीं पाओगे। तो चलिए हम देख लेते हैं फर्स्ट चीज़ में आपको क्या करना है, एकदम टोटल हम आपको एकदम डिटेल बताएंगे हूबहू कैसे क्या करना। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट चीज़ में आपका जैसे ही आप गेट है तो गेट पे आप जाओगे, गेट पे आपने एंट्री किया, ये चीज़ हो गया। तो गेट पे आपने जैसे ही गेट के पास गए आप, तो यहाँ पे गेट के पास ही आपसे क्या मांगा जाएगा, एडमिट कार्ड मांगा जाएगा। जो कौन सा एडमिट कार्ड आपका मांगा जाएगा, तो जो आपका एग्जाम का है, एग्जाम वाला एडमिट कार्ड है मांगा जाएगा, एग्जाम का। चलो हम लिख देते हैं, एग्जाम का एडमिट कार्ड आपसे मांगा जाएगा, एग्जाम का एडमिट कार्ड। एग्जाम के एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको आइडेंटिटी प्रूफ भी रखना है। जैसे क्या चीज़, आइडेंटिटी प्रूफ, आईडी प्रूफ जो आपका होता है वो चीज़ आपको रखना। अब आईडी प्रूफ के लिए तो मैं आपको वीडियो बता रखा हूँ, लेकिन फिर भी बता देता हूँ कि आईडी प्रूफ में आपको क्या लिया जाएगा, तो आधार कार्ड लिया जाएगा। आधार कार्ड, आधार कार्ड हो गया आपका, वोटर आईडी कार्ड हो गया, ये चीज़ आप पहले देख लीजिए, वोटर कार्ड हो गया। दूसरी बात है कि डीवी ड्राइविंग लाइसेंस है तो ये चलेगा। मतलब ये चीज़ आपको कुछ आईडी प्रूफ होना चाहिए, तब आपको गेट से क्या होगा, एंट्री होगा। ये गेट पे आपको एंट्री होगा, तभी आप गेट से आप एंट्री कर पाओगे। ये चीज़ आपका हो गया एंट्री का। फर्स्ट स्टेज में आपका यही काम होगा। जब गेट से आप एंट्री कर जाओगे तो फिर आपको पूरा शरीर का चेक किया जाएगा कि आपने किसी तरह से कोई चीज़ यूज किया है कि नहीं, जैसे ब्लूटूथ हो गया, माइक्रोफोन, या फिर मतलब कोई गलत कैंडिडेट है या सही है, इसके लिए फिर आपको चेक होगा जब एंट्री आप अंदर हो जाओगे तब। एंट्री अंदर होने के बाद में आपको क्या लिया जाएगा, थंब लिया जाएगा। क्या चीज़ लिया जाएगा, थंब, जिसको बोलते हैं ये अंगूठा का जो थंब होता है, ये थंब आपको लिया जाएगा। ये थंब आपको इसलिए वो सेंसर जो कंप्यूटर पे है उस पर आपको लिया जाता है, इसीलिए लोग इसमें गलत नहीं कर पाते हैं। अगर लोग किसी ने धोखा से अगर गलत कर भी दिया एग्जाम में, तो वो नेक्स्ट स्टेप जैसे मेडिकल में वो जैसे ही जाएंगे वहाँ पे वो पकड़े जाएंगे, क्योंकि आपका थंब और उनका थंब अलग होता है, हर इंसान का थंब एक जैसा नहीं होता है, तो इसलिए उनका थंब अलग होगा, आपका थंब अलग होगा, तो वहाँ पे आप पकड़ा जाएंगे। इसीलिए थंब लिया जाता है। जब एंट्री हो जाएगा यहीं पे आपका सारा प्रक्रिया चेक उक होगा।
अब हम आपको बताते हैं बहुत दम एक महत्वपूर्ण जानकारी कि आपको वहाँ बैठने का तरीका क्या है, इस पर आप थोड़ा सा गौर कीजिएगा और ध्यान से देखिएगा। तो देखिए दोस्तों, जब थंब उम आपका हो जाएगा तो ग्राउंड लेवल पे आपको ले जाएगा। तो मान लीजिए कि चलिए हम आपको अच्छा से दम बता देते हैं, बारीकी ढंग से आप लोग थोड़ा ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए कि ये ग्राउंड है, चलिए हम आपको बता देते हैं ये किस चीज़ है, ये ग्राउंड है। चलिए ग्राउंड हम लिख दिया। अब ग्राउंड में देखिए, क्योंकि इसमें हर ट्रेड का एग्जाम है, स्वीपर हो, बार्बर हो, वाटर कैरियर हो, कुक हो, कोई भी हो, टोटल और ट्रेड का इसमें एग्जाम होगा, सबका एक ही बार एग्जाम होगा। एग्जाम इस तो आप लोगों का पता है कि दो शिफ्ट में, ये चीज़ मैं आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि दो शिफ्ट में आपका एग्जाम है, ये चीज़ हो गया। अब एग्जाम के लिए दोस्तों आपको क्या किया जाएगा, ग्राउंड में लिया जाएगा। अब ग्राउंड में ले जाने के लिए दोस्तों देखिए मैं आपको बता देता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। चलिए इस तरीका से हम एक लाइन आपको बता देते हैं, एक जो आपको समझने में आसान हो। इस तरह से मैंने एक लाइन बना दिया। चलिए जितना हो सके उतना आपको समझाने के लिए अच्छा से, ताकि आप अच्छा से समझें। एग्जाम के टाइम में आपको घबराना नहीं है, ना सोचना यार क्या करें, कैसे एग्जाम दें। जितना आप मेहनत किए हैं और मेहनत ही रंग लाएगी। मैं आपको शुरू से प्रार्थना किया हूँ कि दोस्तों आप लोग मेहनत कीजिए, मेहनत कीजिए। एग्जाम में अगर आपने मेहनत की हो तो हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करोगे और नेक्स्ट स्टेप आप मेडिकल में भी जाओगे। दोस्तों ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि मेडिकल में जाओगे, जिस तरह से मैंने फिजिकल ट्रेडमैन ये सब के बारे में बताया था आपको, उसी तरह से आप लोग मेडिकल में भी जाओगे। ये चीज़ आप पहले मान लो। तो देखो दोस्तों, ये ग्राउंड में जब आ जाओगे, सारा चीज़ आपका प्रक्रिया सब चेक उक हो जाएगा, एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड सब आने के बाद में आप यहाँ जाओगे। अब यहाँ ग्राउंड में किस तरीका से आपको बैठाया जाएगा ये चीज़ पहले देखो। मान लो कि जो विद्यार्थी कुक हैं तो कुक यहाँ पे लिख देता हूँ, वाटर कैरियर लिख देता हूँ, यहाँ पे स्वीपर लिख देता हूँ। चलो स्वीपर कर दिया। यहाँ पे और क्या हो जाएगा, बार्बर मान लो कि कर देता हूँ, बार्बर हो गया। और क्या हो गया, वाशरमैन हो गया। चलो वाशरमैन कर दिया। वाशरमैन के अलावा और किस चीज़ का भर्ती है, जैसे मान लो माली का है, माली का है, चलो वेटर का भर्ती है, ये चीज़ हो गया। ये तो मतलब कि और जो भी भर्तियाँ हो, मैं एक सिंपल सा डाटा आपको बता रहा हूँ। इस तरह ग्राउंड में आपको बैठाया जाएगा। सबका पेपर एक ही रहेगा मेरे दोस्त, ये चीज़ पहले ध्यान देना। ऐसा नहीं कि कुक का दूसरा क्वेश्चन रहेगा, वाटर कैरियर का दूसरा क्वेश्चन रहेगा, स्वीपर का दूसरा क्वेश्चन रहेगा, बार्बर का दूसरा, ऐसा नहीं है। सबका क्वेश्चन एक ही रहेगा। जो क्वेश्चन कुक से पूछा जाएगा वो वाटर कैरियर से भी पूछा जाएगा, स्वीपर से भी पूछा जाएगा, बार्बर से, वाशर, मतलब सबका क्वेश्चन एक रहेगा। ये बात आप पहले मान लो, नहीं तो आप सोच रहे हो कि यार मैं तो कुक में हूँ तो मेरा अलग क्वेश्चन होगा, ये स्वीपर है तो इसका अलग क्वेश्चन होगा, ऐसा कुछ बात नहीं है। इसमें एक रीजन ये चीज़ हो सकता है जो मैं आपको बता रहा हूँ।
कि इसमें सेट बना हुआ रहता है। जैसे सेट देखो, ये सेट जो रहता है ए बी सी और डी, इस सेट रहेगा। तो देखिए दोस्तों, इसमें हम आपको टोटल बताते हैं, आप लोग स्किप मत कीजिए, आप लोग समझने की थोड़ा कोशिश कीजिए। अगर नहीं समझ पाते हैं तो फिर भी आप हमें कमेंट्स कीजिएगा कि सर हमको समझ में नहीं आया, आप फिर से बताइए तो मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। लेकिन आपको एग्जाम में घबराना नहीं है, किसी तरह से जब इतना मेहनत की हो तो आप मेहनत का कुछ तो फायदा उठाओ यार, और मेहनत किया तो मेहनत रंग लाएगा, ये बात आप मान लो। तो जैसे कुक है तो यहाँ पे कुक से लगातार कैंडिडेट बैठेंगे इस तरह, सिर्फ इस लाइन में कुक वाले ही कैंडिडेट बैठेंगे। समझ गए बात, समझ रहे हो ना? इस लाइन में सिर्फ कुक वाले बैठेंगे, इस लाइन में सिर्फ वाटर कैरियर वाले ही बैठेंगे, ये बात मान लो। इसमें स्वीपर वाले ही बैठेंगे, मतलब लाइनिंग से बैठेंगे। ऐसा नहीं है कि एक कुक यहाँ बैठा है तो एक कुक का लड़का यहाँ बैठेगा, ऐसा नहीं है, सब लाइनिंग से बैठते हैं, इस तरह से आपका बैठेंगे। इसमें आपको बहुत बेटर एक चीज़ भी हो जा सकता है। इसमें क्या है कि मान लो कि वाटर कैरियर तो पूरा वाटर कैरियर वाला ही है, कुक वाला हालांकि क्वेश्चन तो सबका सेम है, उससे आपको क्या मतलब है कि हम वाटर कैरियर में है कि कुक में, उससे आपको यहाँ पे क्या मतलब है, क्वेश्चन सबका सेम है, तो ना आपको कुक से मतलब है, ना वाटर कैरियर से मतलब है, ना स्वीपर से मतलब है, मतलब तो किसी चीज़ से नहीं है, क्वेश्चन सेम है। तब इस लाइन पे तो देखो क्या सेट, सेट किस तरह से मिलता है, ये देखो आप लोग का अगर दिमाग अगर है, दिमाग लगा सकते हो, मैं आपको क्लियर फंडा बता रहा हूँ, यूट्यूब पे ऐसा वीडियो आपको कोई बताएगा नहीं, जो चीज़ रियली में बीतने वाली है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। तो फर्स्ट चीज़ में मान लीजिए कि इनका ए सेट मिला तो इनका बी मिलेगा, इनका सी मिलेगा, इनका डी मिलेगा, और इनका बगल वाला इनका यहाँ डी मिलेगा तो इनका सी मिलेगा, तो इनका ए मिलेगा, इनका भी, मतलब कि आपको जो सेट है वो तोड़ कर देगा। आप मान लो कि यहाँ पे बैठे हो तो मान लीजिए कि ये इंसान इस जगह पे बैठा है तो इसको ए मिला था, ऐसा नहीं कि इसका बगल वाला को भी ए मिल जाएगा, नहीं, उसको डी मिलेगा। अब सेट में क्या होता है, जिन विद्यार्थियों जिनको पता है उनको तो मैं तहे दिल से शुक्रिया कर रहा हूँ, लेकिन जिनको अगर नहीं पता है तो इस सेट ए और डी का मतलब क्या है, क्वेश्चन सेम ही रहता है लेकिन इसका मतलब क्या है, इस सेट और ए और डी का मतलब क्या है, इसका मतलब यही है दोस्तों कि मान लो कि आपका सेट ए मिला है तो ए में आपका फर्स्ट क्वेश्चन कुछ और रहेगा और डी सेट में फर्स्ट क्वेश्चन कुछ और रहेगा। यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपका अगर सेट ए में ए को एक क्वेश्चन जो पहला क्वेश्चन है, हो सकता है कि सेट डी में वो दसवां क्वेश्चन हो, हो सकता है कि पंद्रहवां क्वेश्चन हो, लेकिन रहेगा किस चीज़ का, अगर फर्स्ट आपका सेट में जीके जीएस है तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका जीके जीएस ही रहेगा, ये चीज़ आप पहले मान लो। सेट में आपका वही रहेगा लेकिन आपका क्वेश्चन को अदली बदली कर दिया जाएगा, ताकि मतलब बच्चा सही ढंग से मतलब चोरी ना कर पाए। ऐसे तो चोरी करने की संभावना कम है क्योंकि इतने सारे लगे हुए रहते हैं कि आपको चोरी नहीं करने देंगे। इसका मेन मुद्दा यही है कि जैसे सेट ए में फर्स्ट क्वेश्चन ए है तो हो सकता है कि इनका दसवां नंबर पर क्वेश्चन हो, सेट बी है तो हो सकता है कि इनका पांचवा नंबर पर क्वेश्चन हो, सेट सी है तो हो सकता है कि इनका चौथा नंबर पर हो या दूसरा नंबर पर हो। इस तरह मतलब क्वेश्चन रहेगा वही, लेकिन आपका सेट का मतलब यही होता है कि क्वेश्चन को जिधर तिधर बांट देना, मतलब इधर से उधर कर देना। इसका पहला तो उसका दसवां, उसका तीसरा तो इसका दूसरा, मतलब टोटल क्वेश्चन को आपको चितार देगा, ताकि अब बाय चांस अगर बगल वाला लड़का को आप देख लिए कि इसका फर्स्ट क्वेश्चन है जो इसका आंसर ए है, आपने बाय चांस इसका बगल वाला लड़का देख लिया, एक मैं सपोर्ट डेट आपको बता रहा हूँ, अगर बगल वाला लड़का ये देख लिया, अब ये डी वाला लड़का देख लिया, इसका बगल वाला, मान लो उसका डी सेट है, डी वाला लड़का देख लिया, अब डी वाला लड़का देख लिया तो इसका एक क्वेश्चन, तो अब इसको क्वेश्चन अब इतना में कितना है, सौ क्वेश्चन है, अब सौ क्वेश्चन में इसको ढूंढने में टाइम तो लग जाएगा कि नहीं, तो आपका तो टाइम तो वेस्ट हो रहा है। बस इसी कारण बस होता है कि आपने धोखा से अगर दिया भी तो आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको और बताता हूं दोस्तों, जो ध्यान देना आप लोग एकदम बहुत केयर से, कि ओ एम आर पे जाते के साथ हड़बड़ में, मतलब कि जल्दबाजी में रंगना शुरू मत करना, इस तरह से कलर करना मत स्टार्ट करना मेरे दोस्त, नहीं तो आपको पछताना पड़ेगा। जाओगे हड़बड़ में, अरे यार इसका ये है, चल इसका ये मार देता हूँ, चल इसका सी, ये काम भूल कर भी मत करना। पहले माइंड में क्वेश्चन को पढ़ लो ध्यान से, उसको टिक आउट करो कि हाँ इसका फर्स्ट का आंसर ये है, सेकंड का आंसर है। जब आप कंफर्म हो जाओ तब जाके ओ एम आर पर रंगना दोस्तों, नहीं तो एक बार आपने ओ एम आर पर रंग दिया फिर दोबारा अगर आपने रंगा तो वो आपको कट जाएगा नंबर। दूसरी बात को, हाँ सबसे पहले रोल नंबर जो होता है, जो कोड होता है, वो शांति ढंग से भरना, ये चीज़ गलत मत भरना, नहीं तो आपका सौ में से नब्बे नंबर भी आप मार दिए हो फिर भी आपका रिजल्ट नहीं होगा। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न यही है कि आपने रोल नंबर गलत भर दिया, आपने कोड गलत डाला है, आपका नंबर सौ में निन्यानवे क्यों ना रहे फिर भी आपका रिजल्ट नहीं होगा। तो पहले अपना भरने का संख्या जो रोल नंबर कोड है वो चीज़ पर फर्स्ट चीज़ में आप पहले ध्यान दीजिएगा, बाकी चीज़ पे ये सब पर ध्यान दीजिएगा। ये चीज़ तो मैं आपको प्रक्रिया बता दिया, बाकी जब आपको जो कंफर्म उसको एम आर पर रंग दिए उसके बाद में देखिए कि आखिर हम अपना दिल से कितना सही, मान लीजिए कि अपना दिल से आपने साठ मारा है, इसमें नेगेटिव मार्किंग है नहीं तो आपका चालीस बच गया, तो आप देखो कि ये चालीस है तो अपना अंदाज से किसी में ऑप्शन होता है कि एक होगा या बी होगा, तो सस्पेंस में अपना दिमाग से चालीस और मारो, आपका कितना भी नसीब होगा तो दस नंबर तो जरूर आपका नेगेटिव नहीं है तो मिलेगा। तो साठ आप अगर मारते हो तो सत्तर मारते हो, नौकरी पक्की, नौकरी तो आपका कंफर्म है, मेडिकल के लिए आप आ जाओगे, मेरिट भी लगने का पूरा चांस है दोस्तों। तो ये चीज़, ये प्रक्रिया है पूरा एग्जाम का दोस्तों। आपको अगर ओ एम आर रंगना है तो आप एक ब्लैक पॉइंट आता है ओ एम आर रंगने के लिए, एक ब्लैक पेन आता है और एक ब्लू आता है, तो आप दोनों ले जाइएगा। आपको वहाँ जिस चीज़ का अलाउ करे, ब्लैक ब्लू का ओ एम आर दस पंद्रह रुपये में आता है, वो पेन लेकर जाइएगा, एक नॉर्मल पेन भी लेके जाइएगा, इतना चीज़ आप लेके जाइएगा दोस्तों। यही चीज़ है एग्जाम का प्रक्रिया जो आपको डिटेल से बताया, और यूट्यूब ऐसा चीज़ कोई नहीं बताएगा दोस्तों, जो चीज़ मैं बता रहा हूँ ऐसा चीज़ आपको यूट्यूब पर कोई नहीं बताएगा दोस्तों। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ध्यान से ये चीज़ देख लिया आपने, समझ लिया तो आपको एग्जाम में टेंशन नहीं होगा। बाकी इसके अलावा अगर आप लोग को और किसी प्रकार का कोई भी परेशानी होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे दोस्तों। और जिन भाइयों ने अगर पीडीएफ नहीं खरीदा है तो पीडीएफ कृपया करके खरीदें। मैं सेट बना रखा हूँ, अभी भी बता देता हूँ, चार तारीख का इसका एग्जाम है, तो पीडीएफ आप ले लो। पीडीएफ पाँच सेट है दोस्तों, इसमें पाँच सेट, जिसमें आपका चार्ज निन्यानवे रुपया है। अब इस कहाँ पे आपको पीडीएफ लेना है तो आपको नंबर बता देता हूँ दोस्तों, उस पर आप कर लेना। नंबर आपका है बेरासी दो सौ पचास अंठावन पाँच सौ पैंतालीस। इस पर व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा और बोलिएगा कि पीडीएफ चाहिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। हिंदी में सेट है दोस्तों। जिन भाइयों को लेना ले लो, चार तारीख को एग्जाम है, आज एक तारीख हो गए, तो बाकी आप लोग की मर्जी। तो thank you दोस्तों, और कोई भी परेशानी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तो सभी भाइयों को राम राम और जय हिंद।